साथ्यों, संसदिया लोक्तंत्र में आज का दिवस गवरों में है यह वैभव का दिन है आजहादी के बाद पहली बार हमारी अपनी नई संसद में ये सपत समारो हो रहा है अब तक ये प्रक्रिया पूराने सदन में हुआ करती है आज के इस महत्वपूर्ण दिवस पर मैं सभी नवनिर्वाचीत सांसदों का कि रुदय से स्वागत करता हूं सबका अभिरंदन करता हूं और सब को अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूं संसद का ये गठन भारत के सामान्य मानुवी के संकर्पों की पूर्ति का है नए उमंग नए उत्षा के साथ नई गती नई उचाई प्राप्त करने के लिए ये अत्यंत महत्वपूर्ण आउसर है स्रेश्ट भारत निर्मान का विक्सिद भारत 2047 तक का लक्ष ये सारे सपने ले करके ये सारे संकल्प ले करके आज अठारवी लोकसभा का प्रारंब हो रहा है विश्वकां सबसे बड़ा चुना बहुती शांदार तरीके से बहुती गवरव में तरीके से संपन्ध होना ये हर भारती के लिए गर्व की बात है एक सो चालिस करोर देश वाच्छों के लिए गर्व की बात है करीब 65 करोड से जादा मत दाताओं ने मतदान में हिस्सा लिया ये चुनाव इसलिए भी बहुत महतोपुन बन गया है कि आजादी के बाद दूसरी बार किसी सरकार को लगातार तीसरी बार सेवा करने के लिए देश की जनता ने अवसर दिया है और ये अवसर 60 साल के बाद आया ये अपने आप में बहुत बड़ी गवरोपुन घटना है साथियों जब देश की जनता ने तीसरे कारकाल के लिए भी एक सरकार को पसंद किया है मतलब उसकी नियत पर महर लगाई है उसकी नीतियों पर महर लगाई है जनता जनारदन के पति उसके सबरपन भाव को महर लगाई है और मैं इसके लिए देश वाश्यों का रदे से आभार व्यक्त करता गत्दस वर्ष में जिस परंपरा को हमने प्रस्थाबित करने का निरंतर प्रयास किया है क्योंकि हम मानते है कि सरकार चलाने के लिए बहुमत होता है लेकिन देश चलाने के लिए सहमती बहुत जरूरी होती है और इसलिए हमारा निरंतर प्रयास रहेगा कि हर किसी की सहमती के साथ हर किसी को साथ लेकर के मा भारती की सेवा करे एक सो चालिस करोर देश वासों की आशा आकांच्छाओं को परिपूर्ण करें हम सब को साथ लेकर के चलना चाहते हैं सब को साथ लेकर के सम्विधान की मर्यादाओं का पालन करते हुए निर्णेओं को गती देना चाहते हैं अठारवी लोकसभा में हमारे लिए खुशी की बात है कि युवास सांसोदों की संख्या अच्छी है और हम जब अठारा की बात करते हैं भारत की परंपराओं को जो जानते हैं भारत की सांस्कूर्तिक विरासत से जो परिचीद है उनको पता है कि हमारे यहां अठारा अंक का बहुत सांत्विक मुल्य है गीता के भी अठारा अध्याय है कर्म, कर्तव्य और करुणा का संदेश हमें वहां से मिलता है हमारे यहां पुराणों और उपपुराणों की संख्या भी अठारा है अठारा का मुलांक नव है और नव पुर्णता की गारंटी देता है नव पुर्णता का प्रतीक अंक है अठारा वर्ष की आयू में हमारे यहां मतादिकार मिलता है अठारवी लोकसभा भारत के अमरितकाल की इस लोकसभा का गठन वो भी एक सूप संकेत है साथियों आज हम 24 जून को मिल रहे हैं कल 25 जून है जो लोक इस देश के संविधान की गरीबां से समर्पित हैं जो लोक भारत की लोकतांसरी परमपराओं पे निष्टा रखते हैं उनके लिए 25 जून न भुलने वाला दिवस है कल 25 जून को भारत के लोकतंतर भी जो काला धब्बा लगा था उसके 50 वर्ष हो रहे हैं भारत की नई पीड़ी इस बात को कभी नहीं भुलेगी कि भारत के समिधान को पूरी तरह नकार दिया गया था समिधान के लीरे-लीरा उड़ा दिये गए थे देश को जेल खाना बना दिया गया था लोक कंत्र को पूरी तरह दबोच दिया गया था इमर्द्यम्सी के ये पचाथ साल इस संकल्प के हैं कि हम गवरों के साथ हमारे समिधान की रख्षा करते हुए भारत के लोगकंत्र लोगकंत्रिक परंपराओं की रख्षा करते हुए देश्वासी संकल्प लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा जो पचाथ साल पहले की गई थी और लोगकंत्र पर काला धब्बा लगा दिया गया था हम संकल्प करेंगे जिवन का लोगकंत्र का हम संकल्प करेंगे भारत के सम्मिधान की निर्दिस दिशा के अनुथार जन सामान्यकी के सपनों को पूरा करना साथियों देश की जन्ता ने हमें तीसरी बार मोका दिया है यह बहुती महान विजय है बहुती भव्य विजय है और तब हमारा दाईत्व भी तीन गुना बढ़ जाता है और इसलिए मैं आज देश वाच्चों के विश्वाद दिलाता हूं कि आपने हमें जो तीसरी बार मोका दिया है दो बार सरकार चलाने का अनुभव हमारे साथ जुड़ा है मैं देश वाच्छों का आज विश्वाद दिलाता हूँ कि हमारे तीसरे कारकाल में हम पहले से तीन गुना जादा महनद करेंगे हम परणामों को भी तीन गुना लाकर के रहेंगे और इस संकल्प के साथ हम इस नए कारेभाल को देखर के आगे चल दा है माने सभी सांसदों से देश को बहुत सी अपेच्छाएं मैं सभी सांसदों से आगरे करूँगा कि जनहीत के लिए लोग सेवा के लिए हम इस अवसर का उप्योग करें और हर संभव हम जनहीत में कदम उठाएं देश की जनता विपख्ष से अच्छे कदमों की अपेच्छा रखती है अब तक जो निराशा मिली है शायद इस अठारवी लोग सभा में विपख्ष देश के सामान्य नागरीकों की विपख्ष के नाते उनकी भुमिका की अपेच्छा करता है लोग तंत्र की गरिमा को बनाए रखने की अपेच्छा करता है मैं आशा करता हूँ कि विपख्ष उस पे खड़ा उतरेगा साथियों सौधन में सामान्य मान्य नागरीकों की अपेच्छा रहती है डिबेट की डिजिलेंस की लोगों को अपेच्छा नहीं है कि नखरे होते रहे ड्रामा होते रहे डिस्ट्रमंट होता रहे लोग सब्स्टंस चाहते है स्लोगन नहीं चाहते देश को एक अच्छे विपख्ष की आवशक्ता है जिम्यबार विपख्ष्ची आवशक्ता है और मुझे पक्का विश्वाद है कि इस अठारवी लोग सभा में हमारे जो सामसद जीत करके आये हैं वो सामान ने मानवी की नपेच्छाओं को पूरुन करने का प्रयास करेंगे साथियों विच्षिद भारत के हमारे संकल्प को पूरा करने के लिए हम सब का दाईत्व है हम मिल करके उस दाईत्व को निभाएंगे जनता का विश्वास हम और मजबूत करेंगे पचीश करो नागरिकों का गरीबी से भार निकलना एक नया विश्वास पैदा करता है कि हम भारत को गरीबी से मुक्त करने में बहुत जल्द सफलता प्राप्त कर सकते हैं और ये मानवजाद की बहुत बड़ी सेवा होगी हमारे देश के लोग एक सो चल्द करो नागरिकों परिश्व करने में कोई कमी नहीं रखते हम उनको जादा से जादा आउसर जुटाएं इसी एक कलपना और हमारा ये सदन वो एक संकल्प का सदन बनेगे हमारी अठारवी लोग सभा संकल्पों से भरी हुई हो ताकि सामान ने मानवी के सप्र साकार हो साथियो मैं फिर एक बार विशेश करके नए सांसदों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं सभी सांसदों का अभिनमदन करता हूं और अनेक अनेक अपेक्षाओं के साथ आईए हम सब मिल करके देश की जनता ने जो नए अदाईत्व दिया है उसको बखुबी निभाएं समर्पन भाव से निभाएं बहुत बहुत धन्यवाद साथियो झाल झाल